Hi everyone, welcome back to my channel runclasses4u में। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, आज हम करेंगे सामाजिक विज्ञान Class 10 महत्वपूर्ण चैप्टर आपका वन एवं वन्य जीव संसाधन। इससे जो भी आपके महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं वो मैं आपको कराने वाला हूँ, चाहे आपके बहुविकल्पीय प्रश्न हो, चाहे दीर्घ हो, चाहे आपके लघु हो। आपको ये चैप्टर मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप भी जानते हो ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। एक एक सवाल चुन चुन कर मैं लाया हूँ और जो आपके बोर्ड पेपर में पूछे जाने वाले हैं। तो हो अगर वक्त तो मुलाकात कर लेना, दिल कुछ कहे तो बात कर लेना, यूँ तो बिजी होंगे आप अपनों में, पर एक लम्हा मिल जाए तो हमें भी याद कर लेना। बिल्कुल सही बात है कि आप दिन भर बिजी रहते हो, पर इस चैनल को भी आपको सपोर्ट करना है और वीडियो हर एक देखना है, जिससे आपके एग्जाम में ज़रूर आप लोग सफल हो, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं आज का महत्वपूर्ण सेशन। बोला गया है महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न है जो आपके पेपर में बनेंगे, वही हमने लिए हैं। तो सबसे पहला है कि चिपको आंदोलन संबंधित है मृदा संरक्षण से, वन्य संरक्षण से, जल संरक्षण से, वायु संरक्षण से। तो आप जानते हो जो चिपको आंदोलन था वो आपका किससे संबंधित था? वो था आपका वन, वन संरक्षण से आपका जो है चिपको आंदोलन संरक्षित था। तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। किससे संबंधित है आपका चिपको आंदोलन? वन संरक्षण से। आगे नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सवाल नंबर टू। बोला गया है कि सुंदरबन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? असम, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश। तो आप सभी जानते हो जो सुंदरबन राष्ट्रीय पार्क है वो आपका है पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही है। कहाँ है आपका स्थित? पश्चिम बंगाल। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ पाए होंगे। क्लास अच्छी लग रही तो शेयर भी कीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आगे बोला गया है कि भूदान आंदोलन किसके द्वारा आरंभ किया गया? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, विनोबा भावे, इंदिरा गांधी। तो आप सभी जानते हो तो भूदान आंदोलन है वो किसके द्वारा आरंभ किया गया? वो किया गया था आपका Vinoba Bhave. Option number C इसका बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। तो अब तीन हमने बहुविकल्पीय प्रश्न लिए हैं। अब हम चलते हैं अपने लघु की तरफ, जो आपके पेपर के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए, तो देखिए महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न चार कह रहा है जैव विविधता का अर्थ व मानव समाज के लिए इसका महत्व बताइए। तो आप सभी जानते हो कि जैव विविधता क्या होती है? आपके जीव मंडलों में पाए जाने वाली जीवों की विविधता जिसमें जातियों वाली होती है उसे कहते हैं हम लोग विविधता। अगर आपको ऐसे याद ना रहे तो एक चीज़ और बोल सकते हो क्या, पेड़ पौधे एवं प्राणी जगत में जो विभिन्न प्रकार की प्रजातियां मिलती हैं जैव विविधता कहलाती है, ठीक है। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, अगर ऊपर वाली ना याद रहे तो नीचे वाली आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। आगे ये प्रकृति की धरोहर है, इनका संरक्षण और सुरक्षा प्रत्येक नागरिक का दायित्व है। पर्यावरण ह्रास के कारण जैव विविधता का क्षय हुआ है, यानी कि क्या हुआ, हानि हुई है। किसके कारण? पर्यावरण का पेड़ पौधों की कटाई हो गई, इसके कारण क्या हुआ, हमारे पर्यावरण की क्या हुआ, क्षय हुआ, जिससे जैव विविधता भी क्या हुई आपकी, प्रभावित हुई है। जीवों की अनेक प्रजातियां लुप्त हो गई तथा कई संकट ग्रस्त हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए तो मानव जीवन के लिए जो जीव विविधता का महत्व क्या है उसको ध्यान से पढ़िएगा। मानव अपने उत्पत्ति काल से ही विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति जीव जगत से ही करता चला आ रहा है, ठीक है ना। जब मानव का जन्म हुआ था तब से ही जो है विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति जो है वो मनुष्य अपने उत्पत्ति जब से उसका जन्म हुआ तब से ही करता चला आ रहा है। चाहे वो उसका भोजन हो, चाहे आवास संबंधी हो, चाहे कोई भी ज़रूरत हो, वो किससे प्राप्त कर रहा है, वो सभी आपका जैव व्यवस्था से ही प्राप्त करता चला आ रहा है, ठीक है ना। तो यही सब लिखा है, मानव को भोजन, आवास एवं परिवेश संबंधी विभिन्न आवश्यकताओं और अपने अस्तित्व के लिए जैव विविधता पर ही निर्भर रहना पड़ता है। जैव विविधता के उपयोग की दृष्टि से ही मानव ने अधिक प्राणियों और पौधों का पालतूकरण किया है। कृषि एवं पशुपालन इसी आवश्यकता का परिमाण है। बिल्कुल सही है प्रश्न, ठीक है। आपको ये प्रश्न लिख देना है, आपको पूरा याद करना है, आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, आपको लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हमारे Whatssap नंबर से जुड़ सकते हो। ये हमारा Whatssap नंबर है, आप लोग लिख दीजिए पीडीएफ, क्लास डाल दीजिए, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। मैं चाहता हूँ कि आपके Board exam में 90% अंक आए, कोई भी बच्चा जो है शिक्षा से अछूता ना रहे। तो अब चलते हैं हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की तरफ। तो ये है आपका क्या, चिपको आंदोलन। तो आपको चिपको आंदोलन के भी बारे में बताना है। तो अभी हमने बताया था कि आपका चिपको आंदोलन संबंधित है किससे, वन से। तो चिपको आंदोलन क्या है, पर्यावरण रक्षा का एक क्या है, आंदोलन है। ये आंदोलन भारत के कहाँ से शुरुआत हुई थी इसकी, उत्तराखंड जो है पहले उत्तर प्रदेश में था, ठीक है, वहीं से शुरुआत हुई। इसमें किसानों ने क्या था, जो वनों की कटाई हो रही थी उसका जो है विरोध किया था, इसीलिए इसका नाम पड़ गया क्या, चिपको आंदोलन, ठीक है। इसमें क्या होता, बना जो वनों की कटाई हो रही थी ठेकेदार द्वारा जोरदार तरीके से हो रही थी, इसका जो है क्या हुआ, किसान लोगों ने इसका विरोध कर दिया, ठीक है ना। ये आंदोलन जो है कहाँ से शुरू हुआ था, आपके उत्तर प्रदेश के चमोली, चमोली जिले से 1970 में, ठीक है ना, प्रारंभ हुआ था। इसके जो प्रेरणा थे वो थे आपके सुंदरलाल बहुगुणा, कामरेड गोविंद सिंह रावत, चंडी प्रसाद और श्रीमती गौरी देवी। इन्होंने ही जो है चिपको आंदोलन की शुरुआत की थी जब आपके वनों की कटाई हो रही थी धड़ल्ले से सरकार के ठेकों के द्वारा, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे कि चिपको आंदोलन क्या था।
आगे हम पढ़ेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। दीर्घ एक ही आप याद रखना, ये वीआईपी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस बार जो है आएगा ही आएगा। बोला गया कि वन संरक्षण का अर्थ बताइए तथा इसके संरक्षण की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए, ठीक है ना। तो आप सभी जानते हो वन संरक्षण है क्या, तो वनों का विवेकपूर्ण उपयोग और वन क्षेत्र में वृद्धि करना ही आपका वन संरक्षण कहलाता है, ठीक है। ये राष्ट्रीय वन नीति में कब आपका घोषित हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस सौ अठासी में घोषित किया गया। इसी को हम लोग वन महोत्सव और सामाजिक वानिकी कार्यक्रम की दिशा के अनुसार इसे हम लोग आगे को बढ़ाते हैं, ठीक है ना। आप सभी जानते हो वन क्या है, वन हमारी संपदा है, हमारी क्या है, धरोहर है, जिससे आने वाली पीढ़ियाँ क्या हों, स्वस्थ रह सकें, ठीक है। वनों से ही अनेक प्रकार की हमें महत्वपूर्ण चीज़ें प्राप्त होती हैं, ठीक है, चाहे वो कोई सी भी चीज़ हो, चाहे ऑक्सीजन हो जाए, ठीक है ना। मृदा संरक्षण को हम लोग वनों की सहायता से रोक सकते हैं, ठीक है। वनों का अंधाधुंध कटाव जो है क्या हो रहा है, विनाश कर रहा है, जिससे क्या हो रहा है, हमारा ऑक्सीजन की भी कमी हो रही है, ठीक है ना। तो सूखा का कारण भी आपका बन रहा है वन, ठीक है ना। तो इन सभी के बारे में आपको चार पांच हेडिंगें लिख देनी है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप भी जानते हो आपका काफ़ी नंबर खींच कर ले जाता है। तो साथियों यही थी आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न। तो कैसी लगी आपको क्लास, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह का कॉन्टेंट आपके लिए लाता रहूँगा, ठीक है। Thank you.